Rahul Gandhi के सियाराम वाले बयान पर Smriti Irani का पलटवार। आज Rahul Gandhi को प्रभु श्रीराम याद आ रहे हैं। Smriti Irani ने कहा, कांग्रेस ने राम के अस्तित्व पर भी सवाल उठाए थे। Smriti Irani ने कहा, भारत तोड़ो का नारा देने वाले Rahul Gandhi के साथ। Smriti Irani ने कहा, राम भक्त का दावा कर रहे राष्ट्र तोड़ने वाले के साथ चल रहे हैं। ये कैसी भक्ति और कैसी Bharat Jodo Yatra है। Smriti Irani ने सवाल भी किया।
हमारे साथ केंद्रीय मंत्री Smriti Irani हैं, उनसे बात करते हैं। मैम, एक बात बताएं कि मैं देख रहा हूं पिछले कई दिनों से आप चुनाव प्रचार कर रही हैं और आज आखिरी दिन है। भारतीय जनता पार्टी पुराने रिकॉर्ड तोड़ने की बात कर रही है, आपका क्या आकलन है?
मैं इतना ही कहूँगी कि मुझे आकलन देने की ज़रूरत नहीं, आप स्वयं अपने चैनल के माध्यम से साक्षी रहे हैं कैसे गुजरात के इस चुनाव में हर गुजराती के मुख पर भाजपा का नाम है, हर गुजराती नरेंद्र भाई के प्रति बड़े स्नेह और सम्मान और आदर के साथ देखते हैं। और दूसरी राउंड की वोटिंग
ये सभी मछली किसानों को बेबी फिश सप्लाई करके महीने का दो लाख कमा रहे हैं। आपको भी करना है ये बिजनेस, तो फ्रीडम ऐप को अभी डाउनलोड करें।
बाकी है, लेकिन पहले राउंड में ही आपको भी संकेत मिल ही गया था हर पोलिंग बूथ पर जहाँ जहाँ आपकी चैनल के प्रतिनिधि जा रहे थे, सब मोदी मोदी ही, तो मोदीमय वातावरण था।
मैम, Rahul Gandhi की थोड़ी बात कर लेते हैं। Bharat Jodo Yatra के दौरान जिस तरीके की बातों का उन्होंने प्रयोग किया, उन्होंने कहा कि हे राम, इसके अलावा भारतीय जनता पार्टी जय श्री राम, कई तरह के मतलब राम के नाम का उन्होंने प्रयोग किया है। तो आपको क्या लगता है कि ये उस सहारे का प्रयोग कर रहे हैं या फिर एक तरीके से कह सकते हैं कि इमोशनल कार्ड खेलने की कवायद है?
मैं इतना ही कहूँगी कि पाखंड कभी ज़्यादा दिन चलता नहीं है, और मैं पाखंड जैसे बहुत ही कड़े शब्द का इस्तेमाल क्यों कर रही हूँ, ये वही व्यक्ति हैं जिनकी माताजी सत्ता में जब थीं तो उनकी सरकार ने एफिडेविट में लिख दिया था कि भगवान राम का कोई अस्तित्व नहीं है। आज उनको प्रभु याद आ रहे हैं। तो मैं इतना ही कहना चाहती हूँ कि सनातन धर्म को जो जानते हैं, जो समझते हैं, वो श्री का महत्व जानते हैं, जानते हैं कि वो लक्ष्मी स्वरूपा उनका प्रतीक है। और लक्ष्मी का वहाँ जो लक्ष्मी आती है घर में, हम कहते हैं कमल पर बैठ कर आती है। तो अगर राहुल जी इतनी ही चिंता करना चाहते हैं सनातन धर्म की, तो पहले देश के हिंदुओं को ये बता दे कि गौ हत्यारे के साथ केरल में यात्रा क्यों निकाल रहे थे। और जहाँ तक प्रभु राम की बात है, तो प्रभु राम ने तो स्वयं कहा कि जननी जन्मभूमिश्च स्वर्गादपि गरीयसी, मतलब मेरी जननी जन्मभूमि मेरे लिए स्वर्ग से महान है। तो जिनकी निष्ठा अपनी जननी जन्मभूमि के प्रति ये रही है, उन राम का नाम लेते वक्त Rahul Gandhi को थोड़ा तो सोचना चाहिए था कि जिसने भारत के टुकड़े होने का नारा दिया, आज वो उनके परम मित्र बनकर यात्रा में क्यों चल रहे हैं।
उन्होंने
राम भक्त राष्ट्रभक्त है ये तो पता है, लेकिन राम भक्त का दावा करने वाले राष्ट्र को तोड़ने वाले लोगों के साथ चलेंगे, ये कैसी भक्ति है, कैसी यात्रा।
उन्होंने यहाँ तक कह दिया कि, कि आर एस एस में कोई महिलाएं नहीं है, ये बताने के लिए काफ़ी है कि भारतीय जनता पार्टी भी।
देखिए, अब बार बार उनका ज्ञानवर्धन करने का मैंने ठेका तो नहीं लिया है। गुजराती में कह, कहते हैं ना, હવે ડેલી તમે ગાંડા કાઢશો ને ડેલી અમે જ જવાબ આપીશું, એ સંભવ નથી।
चुनाव में मैम तरह तरह के रंग देखने के मिल रहे हैं, लोग रो दे रहे हैं। मैं बात ओवैसी साहब की कर रहा हूँ, उन्होंने चुनावी सभा में
मुझे खुशी है कि पब्लिक रुला रही है और बता रही है कि भाजपा ही आएगी गुजरात में।
बार बार उनको कहा जा रहा था कि, कि आप लोगों को बी टीम के तौर पे कांग्रेस कहती आ रही है।
मुझे नहीं पता कौन किसकी क्या बी और सी टीम है। मुझे इतना ही पता है कि हमारा सौभाग्य है कि देश की राजनीति में राष्ट्रनीति की दृष्टि से हम जनता की ये टीम है।
एक बदरुद्दीन साहब जो कह रहे हैं कि, कि हिंदुओं को भी जो है अठारह से,
देखिए, मैं उनकी ओछी बातों पर अपनी टिप्पणी देकर अपना स्तर नहीं गिराना चाहती, चाहे किसी भी धर्म की महिला हो। अलग अलग प्रकार के उन्होंने बयान दिए हैं और मुझे लगता है कि मर्यादा में रहकर बोले तो बेहतर, वरना जनता को सबक सिखाना आता है।
एक आखिरी सवाल, दिल्ली के मुख्यमंत्री भी यहाँ आते रहे हैं और काफ़ी चुनाव प्रचार किए हैं, <laughs> तो आपको लगता है कि चले जाएंगे वो?
जाते भी रहे हैं। हाँ, फाइनल गुड बाय हो जाएगा यहाँ से आठ तारीख को।
खाता खुलेगा या नहीं खुलेगा उनका ये?
देखिए, इन्होंने पहले भी आजमा लिया है मोदी को।
हम्म हम्म हम्म।
आप भूल गए हैं, चौदह में काशी में बल्ले बल्ले कर रहे थे कि मैं ही जीतूंगा, मैं ही जीतूंगा। अब करारी हार तो खा चुके हैं प्रधानमंत्री के स्वयं हाथों से।
कितनी सीटें भारतीय जनता पार्टी की यहाँ पे?
मैं इतना ही कहूँगी कि नरेंद्र भाई, अमित भाई, भूपेंद्र भाई बार बार कह रहे हैं रिकॉर्ड तोड़ कर इतिहास बनाया जाएगा। मैं तो इतना ही कहती हूँ, ढाई दशकों से ज़्यादा सेवा का जनता ने मौका दिया और आज भी जनता मोदी में है। इससे बड़ा सर्टिफिकेट भाजपा को क्या चाहिए।
ये सभी मछली किसानों को बेबी फिश सप्लाई करके महीने का दो लाख कमा रहे हैं। आपको भी करना है ये बिजनेस, तो फ्रीडम ऐप को अभी डाउनलोड करें।